उसके सिर पर वो लोग पत्थर से मार दिए तो उसको ब्लीडिंग होने लगा पूरा और वो ज़मीन पर बेहोश होके गिर गया। इधर दो सीआरपीएफ सिर्फ बच गया बच गया था और वो लोग कुछ हेल्प नहीं कर पा रहे थे वो, और वो लोग ये बोल रहे थे कि वो लोग को फायरिंग का परमिशन नहीं है।
पश्चिम बंगाल के नॉर्थ 24 परगना में टीएमसी नेता shahjahan sheikh के घर सर्च करने गई ED की टीम पर जानलेवा हमला किया गया। उनके साथ उन्हें सुरक्षा देने के लिए जो टीम सीआरपीएफ की गई थी, उनके जवानों को भी इस मॉब ने अपने निशाने पर लिया। हमारे साथ ED के एक अधिकारी राजकुमार राम मौजूद हैं, जो उस वक्त इस ऑपरेशन को लीड कर रहे थे, सर्च ऑपरेशन को। सर, आपसे ये जानना चाहेंगे कि ऐसा क्या हुआ? क्या आपको इस बात का अंदाज़ा था कि एक बहुत बड़ी भीड़ आपका वहाँ पर इंतज़ार कर रही थी? थोड़ा सिलसिलेवार तरीके से अगर आप हमें बता सकें कि ये पूरा ऑपरेशन कैसे प्लान हुआ था और आप वहाँ पर जब गए तब आपके साथ क्या-क्या हुआ?
पाँच तारीख को हम लोग का सर्च ऑपरेशन था और मेरा जो यूनिट था वो shahjahan sheikh के फिश मार्केट के अंदर उसका ऑफिस था। तो उस ऑफिस में मुझे ए, सर्च करने का ये ऑथराइजेशन दिया गया था। तो जब हम लोग, और इसका हम लोग को कोई अंदाज़ा नहीं था कि ऐसा घटना वहाँ पर हो सकता है। तो वहाँ, वहाँ पहुँचने पर ग्राउंड फ्लोर में उसका एक ऑफिस था और फर्स्ट फ्लोर में भी एक ऑफिस था, दो ऑफिस था। लेकिन फर्स्ट फ्लोर का गेट नीचे से बंद था। हम लोग जब वहाँ पहुँचे वो अंदर के तरफ से ताला लगा हुआ था, ग्रिल था। तो फिर हम लोग के बुलाने से एक आदमी अंदर से आया और ताला खोला। उसके बाद जब हम लोग फर्स्ट फ्लोर में गए तो वहाँ देखे कि वो फर्स्ट फ्लोर का ऑफिस का ताला बंद है। तो उसके बाद हम लोग नीचे का ग्राउंड फ्लोर का रूम खुला हुआ था ऑफिस का और एक स्टाफ उसका था। तो उसको हम लोग अपना ऑथराइजेशन ले दिखाएँ कि हम लोग को यहाँ सर्च करने का ये ऑथराइजेशन दिया गया है। और हमारे साथ जो विटनेस थे, दो बैंक ऑफिशियल्स जिसमें एक लेडी भी थी, वो लोग उनको shahjahan sheikh का जो स्टाफ था उसको वो पढ़ के और बंगाली में उसको अच्छा से समझा दिया और उसको उसको समझने के बाद वो जो shahjahan sheikh का स्टाफ था वो साइन किया सर्च वारंट पर, और साथ ही दोनों विटनेस भी उस सर्च वारंट पर साइन किए। इसी बीच क्या हुआ कि एक दूसरा टीम shahjahan sheikh के घर पर गया हुआ था सर्च करने, तो उधर से पता चला सीआरपीएफ को फ़ोन आया कि वहाँ बहुत सारा क्राउड जमा हो गया है, तो उसको हेल्प के लिए हम लोग के टीम से सीआरपीएफ जवान मांग, मा, बोला कि आ जाने वहाँ। तो हमारे टीम में 10 सीआरपीएफ जवान था, तो यहाँ से 8 जवान उधर चला गया वो लोग के हेल्प के लिए। तो मेरे पास सीआरपीएफ को टीम का जो लीडर थे वो हमको फ़ोन किए कि वो लोग का गाड़ी रोक के दोनों गाड़ी को, दो गाड़ी से वो लोग आए थे, तो दोनों गाड़ी को पूरा तोड़ दिया गया है।
ये दूसरी लोकेशन पर हो रहा था सर।
हाँ, तो shahjahan sheikh के रेसिडेंस तक वो लोग नहीं पहुंच पाए, बीच में ही उसका गाड़ी को रोक के वो गाड़ी तोड़ दिया। उसके बाद पूरा क्राउड मेरे लोकेशन पर आ गया। तो सर्च हम लोग शुरू भी नहीं किए थे अभी। तो वो छोटा सा दुकान टाइप का था। तो अब क्राउड आने के बाद क्राउड सीधे आक्रामक रुख में था। तो हम लोग को कुछ तो समझ में नहीं आया क्या करे। शटर गिराने से फिर वो लोग तो जला भी दे सकता था अंदर। तो हम लोग बाहर ही निकलना सही समझे और जब निकले वहाँ से तो they started beating each and every one. तो हमला हमारे जो एक एनफोर्समेंट ऑफिसर थे साथ में सोमनाथ, उसके सिर पर वो लोग पत्थर से मार दिए, तो उसको ब्लीडिंग होने लगा पूरा और वो ज़मीन पर बेहोश होके गिर गया। तो उसको हम संभालने लगे, तो बाकी जो और भी दो ऑफिसर्स थे सब इधर उधर भागे और क्राउड उसको मारने लगे। और ये जो दो विटनेस थे उसमें एक लेडी, लेडी को भी हम देखे वो लोग मारे जा रहे हैं। और मेरे क्राउड में कोई लेडीज़ नहीं थी, सब जेंट्स था और वो लोग मार रहा था पूरा लेडीज़ को और अदर ऑफिसर्स एंड स्टाफ को। बाद में इधर दो सीआरपीएफ सिर्फ बच गया, बच गया था और वो लोग कुछ हेल्प नहीं कर पा रहे थे वो। और वो लोग ये बोल रहे थे कि वो लोग को फायरिंग का परमिशन नहीं है।
भीड़ भीड़ कितने लोगों की भीड़ वहां पर जमा हुई थी सर? और जी
लगभग वो लगभग तीन चार सौ आदमी का भीड़ होगा।
अच्छा, ये लोग सब दूसरी लोकेशन से आपके लोकेशन पे आ गए थे।
हाँ, जब हम लोग गए तो वैसा कोई क्राउड नहीं था, पूरा शांत था, कोई ज़्यादा आदमी भी नहीं था वहाँ। ये एकाएक आ गया उधर से।
जाहिर सी बात है कि किसी ने वहां से, जो वहां लोकल उस वक्त रहे होंगे लोग, उन्होंने वहां से फ़ोन करके बुलाया होगा कि यहाँ पर भी टीम आई।
हाँ, बोला होगा कोई, किसी ने इन्फॉर्मेशन दिया होगा। उसके बाद मेरे मैं मैं बैग मेरा जूनियर ऑफिसर को दिए हुए थे, जिसमें कि लैपटॉप, मोबाइल और मेरा आईडी कार्ड्स, एटीएम कार्ड्स वगैरह था। सर्च वारंट भी उसी में था। तो उससे वो बैग सब छीन लिया, उसका मोबाइल भी छीन लिया था और मेरा भी पॉकेट से मेरा मोबाइल निकाल लिया ज़बरदस्ती। ऐसा नहीं कि मोबाइल कहीं भीड़ में गिर गया है तो कोई और बात, वो ज़बरदस्ती छीना गया है। बैग भी छीना गया है जिसमें सभी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स थे, मेरा ऑफिशियल सील भी था उसमें। उसके बाद क्या हुआ कि सीआरपी दो सीआरपीएफ को भीड़ पूरा धक्का मार के उस एरिया से निकालने लगा और क्राउड के साथ पीछे पीछे हम भी अपना एनफोर्समेंट ऑफिसर को वो साथ में लेकर बढ़ रहे थे। तो जब उसको मार्केट से बाहर निकाल दिया तब उसके बाद भी क्राउड फिर हम पर टूट गया और हमको इतना बड़ा पत्थर यहाँ मार दिया पूरा और लात मुक्का बस दिए जा रहा है, दिए जा रहा है। फिर किसी प्रकार हम लोग वहाँ से निकले और एक बाइक आया तो उसी में भीड़ में से कोई हम लोग को बाइक पर चढ़ा दिया, बोला निकल जाओ। ए, पहले वो बोला कि कि आप लोग मोदी जी के आदमी हैं, ED वाले सब मोदी जी के आदमी हैं, मारो इसको। सब मारे जा रहा था और बस निकलने का कोई चांस नहीं था, नहीं दिख रहा था।
तो क्या उसके उस वक्त आपके जहन में क्या चल रहा था सर?
क्योंकि
क्योंकि ऐसा ऐसी कार्रवाई शायद कभी भी आज तक ED के सर्च के इतिहास में नहीं हुई जब ED की टीम पर इस तरह से जानलेवा हमला हुआ हो। आपने कहा कि आपने कभी सोचा भी नहीं था निकलने से पहले कि हमको ऐसी वहाँ पर ऐसी घटना का सामना करना पड़ेगा। उस वक्त आपके जहन में एज एन ऑफिसर क्या चल रहा था?
ऐसा घटना ED के हिस्ट्री में कभी हुआ नहीं है। हम लोग बहुत सारे मुस्लिम इलाके में भी जाके सर्च किए, लेकिन सभी जगह पीसफुली जाके सर्च कंडक्ट करके आए हैं। हम खुद भी गए हैं बहुत जगह, लेकिन ऐसा घटना आज तक कभी नहीं हुआ है।
उस वक्त जब 300-400 लोगों की भीड़ आप पर टूट पड़ी थी, आप कह रहे हैं कि आपको भी हर तरफ से आप पर भी मार पड़ रही थी, उस वक्त आपके मन में क्या चल रहा था? क्या आपको लग रहा था कि यहाँ से मैं जिंदा निकल पाऊंगा?
वैसा सिचुएशन में तो दिमाग काम करना बंद कर देता है। अब और सिचुएशन के अनुसार ये कुछ अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है कि क्या होगा नहीं होगा। तो और फिर क्या हुआ, जब पूरा ब्लीडिंग शुरू हो गया तो ब्लीडिंग को देखकर शायद भीड़ थोड़ा घबराया गया। उसी में कोई आदमी बाइक पर बैठा के फिर आगे बोला भाग जाओ यहाँ से। तो फिर आगे जाके सीआरपीएफ का टीम मिला, उसका टूटा हुआ गाड़ी के साथ। तो वहीं प्रेस के ही कोई कलकत्ता डायरेक्शन से उधर आ रहे थे, तो वहीं फिर वहाँ से हम लोग ऑटो पकड़ के कुछ आगे आए, फिर वहाँ से दूसरा ऑटो चेंज करके फिर और कुछ आगे गए, फिर वहाँ से फिर एक दूसरा गाड़ी, एक और गाड़ी किए भाड़े पर, और तब ईडी ऑफिस सॉल्ट लेक में जो है वहाँ पहुँचे। तो वहाँ फिर हम लोग को हॉस्पिटल में, मणिपाल हॉस्पिटल में दाखिल कराए गए।
आपको आपको अगर हम आप बता सकें कहाँ कहाँ चोटें आई, क्योंकि हमें पता चला कि आपको हाई डेंसिटी यूनिट में एडमिट किया गया था, तो ऑब्वियसली आपको बहुत ज़्यादा चोटें आई थी।
हाँ, वो तो पूरा शरीर में है, यहाँ पैर भी पूरा ये मोच आ गया था और इधर ये पूरा मतलब गिरने की वजह से ये सब पर बहुत काफ़ी गहरा चोट आया हुआ है। और हॉस्पिटल में वो सब ब्लड पूरा कपड़ा पर ब्लड से सना हुआ था कपड़ा।
जी जी जी। तो डॉक्टर्स ने क्या कहा सर जब आप वहाँ पर एडमिशन हुआ आपका, आप मतलब किस तरह से, क्योंकि एक ट्रॉमा भी इसमें ज़रूर, जब आप एक अपनी ऑफिशियल ड्यूटी को डिस्चार्ज करने जाते हैं उस वक्त आपके साथ इस, इस तरह की घटना होती है तो एक मानसिक तनाव भी उस वक्त बहुत ज़्यादा रहा होगा आप।
डॉक्टर से सीटी स्कैन वगैरह किए और एक्सरे वगैरह जहाँ भी चोटें था सब जगह का किया है। और माइंड के बारे में वो, वो लोग का कहना था कि इसका इमीडिएट इफेक्ट नहीं आता है, बाद में कुछ इफेक्ट दिखेगा, ऐसा डॉक्टर का कहना था।
जी जी। आप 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 चूँकि वहाँ से आप सकुशल आ गए हैं, तो अभी आपको वो चीज़ें डराती हैं जब आप इस पूरी घटना के बारे में सोचते हैं एक बार?
हाँ, अभी भी रात में ठीक से सो नहीं पाते हैं और डर ऐसे बना रहता है।
सोए में फिर नींद टूट जाता है और ऐसा ही कुछ कुछ भयावह सपने आते रहते हैं।
आप, आप kolkata यूनिट से ही अटैच्ड हैं कि आपको स्पेशली वहाँ से अलग जगह से?
हम लोग को बुलाया गया था सर्च के लिए बाहर से।
बाहर से बुलाया गया था।
यस।
अब सर ये भी कहा जा रहा है कि जो टीम आपकी वहाँ पर गई थी, आपने बताया कि चार लोकेशंस पर पूरी ये सर्च का वो हुआ था, अ, ऐसा कहा जा रहा है कि west bengal पुलिस ने एफआईआर फाइल की है आपकी टीम के लोगों के खिलाफ, तो ये चीज़ें आपको और ज़्यादा चिंता में डालती हैं कि जो काम आप करने गए थे उसकी बजाय अब आपको मुकदमों का भी सामना करना पड़ेगा।
वो लोग जो एफआईआर फाइल किए हैं, they do not have any basis और रॉन्ग आधार पर they filed the FIR. Yes.
और अब जब आपकी ऑब्वियसली आपके सीनियर ऑफिशियल से भी बात हुई होगी, ED ने भी अपना एक नोट दिया है जिसमें उन्होंने बताया कि पूरी घटना क्या है और जो अभियुक्त हैं, आरोपी हैं, उनके खिलाफ लुकआउट नोटिस भी अभी जारी कर दिया है। आपके सीनियर ऑफिशियल्स ने जब आपने ये सारी घटना उनको बताई तो उनका रेस्पॉन्स कैसा था? क्या आपको लग रहा है कि आपको पूरा बैकअप जो है, पूरा सपोर्ट मिल रहा है आपके डिपार्टमेंट से?
हाँ, department, department from initially the department is helping and they are taking care of our health emergencies and department also doing whatever action, uh, proper action they have to take.
आप सेटिस्फाइड हैं?
Yes.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर। हम भी प्रार्थना करते हैं कि आप जल्दी से स्वस्थ हो जाएँ। राजकुमार राम ED के अधिकारी जो उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे, सर्च ऑपरेशन टीम को जो मार्केट में जो shahjahan sheikh का दफ्तर है उसको लीड कर रहे थे, एक अनप्रेसिडेंटेड, जैसा इन्होंने खुद बताया कि आज तक ED के इतिहास में जो घटना नहीं हुई ऐसी घटना west bengal में इनको झेलनी पड़ी। और अब चूँकि ED का जो डिपार्टमेंट है, ऑफिशियल्स हैं, वो कार्रवाई कर रहे हैं और, अ, जो प्रमुख आरोपी हैं उसके खिलाफ लुकआउट नोटिस भी जारी कर दिया गया है।